Hello friends, welcome back to our YouTube channel, power of industry में आपका स्वागत है, तो आज हम बात करेंगे इसाफ small finance bank के बारे में, this video will be educational video रहेगा और यहाँ पर मेरी आपको कोई advice नहीं है, कि आप इस company के सब्सक्राइब खरीदे या बेचे, आपको जो भी कुछ करना हो, please आपना डुले अवस करें, तो इसाफ small finance bank क के बारे में video बनाने का इसलिए मन किया, कई साइब सब्सक्राइबर की message भी आ रहे थे कि सार इसाफ के बारे बताईए, तो today we are going to make this video, and no doubt company काफी अच्छी है, इसाफ small finance bank बहुत rapidly तरीके से load दे रहे हैं, और अगर आपने आसपास देखा होगा, तो you can judge a culture of any bank, अगर आप gate पर जाएंगे, थोड़ा अंदर जाएंगे, तो आपको माहौल पता लग जाएगे किस तरह के इनके loan disperse हो रहे हैं, फिर इनके पास deposit आ रहा है, तो बहुत जल्ली grow कर रहा है, और खासकर अगर small finance bank में बात करेंए, तो मुझे 3-4 bank काफी अच्छी लगती है, यह small finance bank कभी small नहीं रहा है, वो काफी बड़ा bank हो चुका है basically, but small finance bank में count होगा है, पर अगर हम बात करेंए, तो small finance bank, one of the great bank है, उटके task भी अच्छी है, और उसके बाद मुझे लगता है, एसाफ small finance bank में काफी अच्छी bank है, और काफी अच्छा खासा business कर रही है, अगर हम company के financial को लेके देखें, और खासकर small finance bank के business को लेके देखें, तो small finance के business को आँगे चल के बहुत growth मिलने वाली है, और जैसे छोटे-चोटे loan जो दे रहे है न, इनकी recovery भी अच्छी आ रही है, तो इस तरह इनकी growth है, वो काफी अच्छी होगी और हो भी रही है, इनकी balance sheet में सब चीज सो भी हो रहा है, तो अगर हम company के financial को देखें आप है, तो company के तकरीव है ने 25-85 क्रोड की market cap है, सिर्फ 5,500 क्रोड की market cap पे ये company trade कर रही है, and current price इसका 50.20 है, इस 50 to be high यानी all-time high इसका 82.4 है, and low 48 गया है, तो we can say that यार कि अपने low पे ही trade कर रही है ये company, और stock का P7.22 है, and book value 48 है, त सबसे बड़ी बात है कि अगर ये book value के पास ही trade कर रही है, तो सबसे अच्छी बात है कि हम चलो book value में कोई share खरी लिया, बहुत अच्छी बात है, so dividend में काफी अच्छा दे रहा है, 1.39% and ROC तो financial and NBA sector में count नहीं कियाता है, but ROE का बहुत बढ़ा roll रहता है, 10 के उपर का ROE है, तो ये भी अच्छी चीज है, promoter की holding भी काफी अच्छी है, 63.4 and अगर हम बात करें, यहाँ पर लास्ट यहर जो इनका trailing 12 month में जो net profit दिख रहा है, वो 358 crore के आसपास दिख रहा है, so ये अच्छी खासी बात है, और company में हम यहाँ पर और इनके main point के है, वो cover up कर लेते है, company हर type का loan दे रही है, asset product loan है, चाहे micro, macro loan हो, retail loan हो, MSME loan, agriculture loan, gold loan, हर type का loan they are providing, और सबसे बड़ी इनके पास number of outlets 700 है, जहां से जो loan points है, एक तरह से चाहे वो branches हो, या फिर इनके और भी क्योंस हो, जहां से ये लोग अपने customer को reach out करते हैं, तो 700 point है, number of employee इनके पास 560 है, lending accounts, इनके पास 0.37 करोड है, deposit account के पास 0.68 करोड है, तो अगर हम देखे जाए, तो lending and deposits account इतरा से double है, तो यह भी ठीक है कि इनके पास deposit account भी है, अगर हम बात करें, तो deposit company के पास 15, 655 करोड का deposit है, और अगर हम बात करें, पर unit banking यो outlet के पास, इनके पास deposit 22.37 करोड का deposit है, काफी कच company grow करती चली आ रही है, काफी company grow करने वाली भी है, अगर हम यहाँ पर देखें, तो distribution network इनके पास banking outlets है, और इस type का business बहुत ही grow करेगा, future में आपको बतारों की, और खासकर small finance bank तो एक तरह से अपनी आपको बहुत ही तरीके से grow कर रही है, अगर हम बात कर लेते हैं के quarterly results को लेके, तो यहाँ पर March 21 से लेके June 2024 के results अपने सामने हैं, अगर हम revenue देखेंगे तो 385 क्रोड की revenue से 1022 क्रोड की revenue, which is looking highest ever, यहाँ पर highest ever ही है, quarter to quarter इन्हों ने पीछे मुर के नहीं देखा है, आप पीछे देखिए, 385, 599, 690, 680, 701, 704, 899, 940, 944, 1,2, 1022, तो revenue quarter to quarter improve कर रहा है, पिछली तीन साल से, बहुत ही अच्छी बात है, और financing profit अगरम देखें, तो थोड़ा सा भी इनके दो quarter में कम आए है, ठीक है, it's a part of that, बट इनके पास other income banking institute में काफी कुछ रहती है, तो अगर हम overall देखें, तो net profit company के पास 63 crore है, तो काफी अच्छा है, अगर आप देखेंगे, सर्फ पिछली quarter से, तो ये year के quarter से तो कम है, अगर एक बार जिसने loan ले लिया है, तो उसकी civil खराब हो जाएगी, वो कहीं का नहीं राएगा, तो ultimately उनको आके भरना ही पड़ेगा, और कहीं न कहीं ये सब चीज़ें रहती है, क्योंकि लोग आग फिर अगर उनकी civilly खराब हो जाएगी, तो कहीं के नहीं रहेंगे, तो definitely ये आँगे चाके recovery होगे, जैसे जीवन small finance bank में हुआ, एक कुटास में हुआ, उसी तरह ये recovery भी आएगी, नए नए loans भी बढ़ रहे हैं, तो gross NPA automatic आँगे जाके कम होगा, मैंने आपको बताया भी था, gross NPA, net NPA का क्या होता है, अगर आपको और detail में समझना, तो मैंने HDFC bank का एक वीडियो बनाया, तो latest में, वहाँ पर आपको इस चीज ने सारी अच्छी तरीक से cover की थी, profit and loss की बात करें, तो revenue highest एवर 3,922 crore revenue दिख रहा है, profit दिख रहा है, trail 12 month में, बट मुझे ऐसा लगता नहीं कि company 358 crore revenue post करेंगी, मुझे लग रहा है 426 crore से उपर ही करेंगी, because कहीं न कहीं management को यह सब चीजें पता होती ही, कि अगर market में perform करना है तो उनके stock को भी perform करना पड़ेगा, उनके stock को कैसे perform करेंगी, जब तक यह balance sheet नहीं सुधरेगी, stock perform नहीं करेगी, market में impact खराब जाएगा कि company पिछली यर से loss में आई है, बट मुझे ऐसा लगता है आने वाले समय में यह plus में आएगी, balance sheet की बात करने हैं तो यहाँ पे काफी healthy strong balance sheet है, पांदरा, पांदरा करोड का equity है, reserve 1970 करोड है, reserve लगातर बढ़ रहा है, और बोरिंग भी बढ़ रही है, लोन डिस्बस हो रहे है, 205 करोड का fixed side है, 3 करोड capital work in progress में भी है, नई branches खुल नहीं होगी है, तो यह भी ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे share holding pattern की, तो बहुत पांदर के पास नहीं है, promoter के पास holding रखी है, FIB 0.12 है और DI 8.9 है, पबलिक के पास यहाँ पे 27.57 दिख रही है, बगार अगर हम जह सब calculate करेंगे, तो तकरीवन मुझे ऐसा लग रहा है कि यह तकरीवन 10-11% के आसपास होगी, 15% के आसपास ही है, पबलिक के पास, जनरल पास अज़ेंस भी हाँ है, 488 touch point है, इनके पास extended network है, 23 state में, तो ट्येटरिस में, gross advance इनके पास 12.75 क्रोड का हो चुका है, total loan book, इनके पास 14.3% से यहर ओनरी growth हुई है, disbursement for quarter चार यहाँ, 503 क्रोड का disburse हुए है, ये latest quarter के result नहीं है, जो जुलाई, मार्स, अप्रैल से जू यह सारे point दिएगा यह आप पढ़ेंगे तो आपको और confidence आएगा कि क्यों company आगे जाके अच्छा खासा करेगी और all over India में इनकी branches हैं सबसे अच्छी बात यह है अगर आप इनकी PPT भी देखेंगे तो आपको यह काफी confidence आएगा कि they are in all over India और हर जगे इनके पास branches हैं तो they will run the business properly और उनका business भी काफी grow करेगा यहाँ पर बताएगा 23 statement के पास 8481 total customer touch point है 700 branches के अलावा इनके पास 8481 touch point वन्दफ क्यों बगरा सब कुछ होंगे तो वहाँ से यह लोग customer अपने approach करते हैं बहुत ही अच्छी बात है 755 banking outlets दिखर ही हम आपे 700 थी तो यह बढ़ चुकी है 627 ATM भी है loan book भी अच्छी खासी है नहीं साथ 664 क्रोड की और अगर हम बात करें depository के पास 287 क्रोड का हो चुका है बहुत ही अच्छा है और profit after tax नहीं पर श्रीदी करोड दिख रहा है which is looking very very good मेरे साब से कुछ चीज बैंकिंग में रहती ही concern बट यह सब बिजने ऐसा ही चलता है और इसमें कोई ऐसा नहीं कि bank बंद हो जाएगी और हम देखें ना पर जोग अपर प्रोजिशन आप दा बै समय में यहां पर भी position बनेगी और branches भी लगातार इनकी खुल नहीं है जिन जिन state में ज्यादा potential है जैसे उत्तर प्रदेश में अच्छा खासर potential है वह ब्रांचे ज्यादा नहीं है तो वहाँ पर ब्रांचे जिनकी ज्यादा future होगी मत्प्रदेश में राइस्तान में तो यह सब चीजे ब्रांचे जिनकी लगातार खुलती चली जाएगी और बिजनेस इनका grow होता चला जाएगा अगर हम देखें तो इनकी जो सबसे ज्यादा जो ब्रांचे है वो semi urban area में 58% और urban area में 20% है 11% ruler में 10% metro में तो सब सबसे बन का जो business आता है वो semi urban area से आता है और semi urban area में ruler builder area भी cover हो जाता है because वो तैसिर लाएके इलाके रहते हैं वहां से सब चीजे customer approach करते हैं so I hope आपको यह business संग में आया होगा आगर हम बात कर लेते हैं यहां पे chart pattern की direct में तो stock एक 50 रुपय के आसपास जो इसका एक तरह से support बना हुआ है उसको break नहीं कर पा रहा है और मुझे नीचे गया तो यह फिर थोड़ा और नीचे आ सकता है because यही stock market की खूपसूरती है कि हम कभी भी bottom नहीं समझ सकते और नहीं कभी upside पर समझ सकते हैं एक अंदाया लगा सकते हैं तो यह 40 रुपय के आसपास और आ सकता है अगर सब कुछ सही नहीं रहा तो marketing है वैसे तो मुझ time high से fall देखें तो यह बहुत ज्यादा fall हो जाएगा let me check it out this will be a near about 50% तो small finance bag में 50% भी हमने down देखे हैं तो ऐसा नहीं की आ नहीं सकता बट अगर हम इसके apart from देखें एक long horizon लेके देखें तो मुझे ऐसा लगता है कि इस current level से भी इसको buy किया जा सकता है with your due diligence मेरे कहने से नही अगर हम देखें तो यहां से जो अगर इसका all time high है 82 रुपीज उस target के लिए रखा जाए तो current market price से भी अच्छा खासा return है and that will be a near about 65% के आसपार तो अगर इसको 65% के लिए लेना है तो आप installment में with your due diligence ले सकते हैं कुछ amount अभी लगाया कुछ amount नीचे आया तो लगाएंगे और नहीं लगाया तो थोड़ा ऊपर जाएंगा तो resistant बनेगा तो फिर ले सकते हैं तो अगर इसको लेकर तेखें तो 64% 65% के लिए इसको अपना due diligence करने के बाद ही रखना otherwise नहीं तो फिर आपको problem होगी because stock market में यह कभी नहीं होता है कि यह नीचे नहीं जाएगा यहां से औ कोई चीज समझ में नहीं आए कुछी समझना चाहते हैं जो एक मिनिट में एक आंसर देने से हो जाए तो आप WhatsApp कर सकते हो 9826287440 पर बहुत किकली reply देता हूं जब तक अपना ध्यान रखिए अपने प्रोटफोलियों को ध्यान रखिए एक बात हमेंसे जाद रखिए सब समस्या का समाधान दिखाई देगा और जब आपने पास अपनी खुद की कन्वेक्शन अपनी खुद की स्टडी पर कोई स्टॉक खरीदेंगे ना तो हमें खुद का कॉनुदेंस होगा नहीं यह उपर ही जाएगा आज नहीं तो कल तो बाबाए